जो कि आपको surrender ही करना है तो ये surrender आप आफ्टर टू इयर्स कर सकते हो। आफ्टर टू इयर्स आप इसको surrender कर सकते हो। Surrender value जो है डायरेक्टली आपके अकाउंट में विद इन तीन से लेकर थ्री डेज से लेकर टेन डेज के अंदर में आपके अकाउंट में आ जाता है। लेकिन ये जो surrender value रहेगी, अगर आपने पूरा कॉन्ट्रैक्ट, पॉलिसी का जो कॉन्ट्रैक्ट है दस साल का, पंद्रह साल का, बीस साल का, पच्चीस साल का, जो भी कॉन्ट्रैक्ट है आपने, अगर आपने नहीं निभाया और surrender value उसके पहले आप करते हैं तो काफ़ी सारे उसके surrender चार्जेस लग के तो ही उसके आपके अकाउंट में आएंगे, वो पूरा बेनिफिट आपको नहीं मिल पाएगा। आपको अभी समझो आपने पूरा कॉन्ट्रैक्ट अगर आप निभाते तो यहाँ पे आपको दुनिया भर का बेनिफिट मिलता, आपको टैक्स बेनिफिट आ जाता, आपको surrender value, आपकी मैच्योरिटी वैल्यू, मैच्योरिटी वैल्यू काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहती, ठीक है। बाकी और काफ़ी सारी जो बेनिफिट आपको जो बताया गया था वो सब सारी चीज़ें इसके अंदर ऑलरेडी रहती है। लेकिन अगर आपने समझो ये कॉन्ट्रैक्ट को आपने नहीं निभाया, बीच में ही आप कॉन्ट्रैक्ट को ख़त्म कर रहे हो, तो आपको surrender value तो मिल जाएगा, लेकिन surrender value के ऊपर surrender value जो मिलेगा बीच का वो काफ़ी चार्जेबल रहेगा। तो, तो हम लोग समझते हैं लैप्स के बारे में। अगर आप कोई भी, जैसे कि आप insurance पॉलिसी परचेज करते हो, जिस तरीके से आप प्रॉपर्टी पर परचेज करते हो तो बैंक से जाके आप लोन लेते हो तो आपको ईएमआई भरना रहता है। अगर आपने ईएमआई अगर आपने छः महीने तक नहीं भरा तो क्या करती है बैंक वाले, आपके प्रॉपर्टी को सील करके चली जाती है। उसी तरीके से insurance, insurance आप बाई करते हो, ठीक है, insurance में भी तो एक लमसम आपको कॉर्पस मिलने वाला है। तो समझो कि insurance का आपका ईयरली आप कोई भी प्रीमियम पे करते हो, ईयरली करते हो, हाफ ईयरली करते हो, क्वार्टरली करते हो, तो आप प्रीमियम पे करते हो। कोई भी रीजन की वजह से, सपोज एक्सीडेंट हो गया, फाइनेंशियल प्रॉब्लम हो गया, तो उसकी वजह से आप प्रीमियम को आपने समझो आप नहीं भर पाए, चार साल के बाद, पाँच साल के बाद, या कभी भी आप प्रीमियम आप नहीं भर पा रहे हो। अब इस ये सिचुएशन में क्या होगा कि पहला तो आपको तीस दिन का ग्रेस पीरियड दिया जाएगा कि तीस दिन तक कोई भी insurance कंपनी आपको तीस दिन तक बोलेगी कि आपका प्रीमियम पे कर दो विदाउट एनी चार्ज, कोई भी आपको चार्ज नहीं लगेगा। लेकिन अगर आपने तीस दिन तक भी आपने नहीं भरा, तीस दिन के बाद भी आप एनी टाइम इसको बिना पेपर वर्क के आप इसको रिवाइव कर सकते हो, जिसको चालू कर सकते हो, एक माइनर चार्ज लगेगा और इसको चालू कर सकते हो। लेकिन आपने छः महीना, सिक्स मंथ तक अगर आपने कंटिन्यू नहीं पे किया छः महीने तक, तो छः महीने के बाद ये पॉलिसी लैप्स में कन्वर्ट हो जाती है। अब लैप्स में कन्वर्ट होने के कारण इसका क्या सीन होता है, लैप्स में कन्वर्ट हो गया। अब लैप्स में कन्वर्ट हो गया तो पहली चीज़ तो आपको चालू करने के लिए इसको पेपर वर्क कंप्लीट करना पड़ेगा।
पेपर वर्क कंप्लीट करना पड़ेगा ऑफिस इंश्योरेंस कंपनी के ऑफिस में जाके, प्लस हो सकेगा तो उन लोग मेडिकल भी करवाएंगे। अगर छः महीने के बाद अगर लैप्स पॉलिसी को चालू करना है तो पेपर वर्क कंप्लीट करना पड़ेगा, हो सकेगा तो मेडिकल भी करना पड़ेगा। दूसरी चीज़, अगर आपकी पॉलिसी लैप्स है, अगर आपकी पॉलिसी लैप्स है तो वो टाइम पे आपका insurance कवर बंद कर दिया जाता है, लैप्स में insurance कवर बंद कर दिया जाता है। लेकिन अगर आपको इसी चीज़ को अगर आपको रिवाइव करना है तो पेपर वर्क के साथ मेडिकल करवा के इस पॉलिसी को आप चालू कर सकते हैं, ठीक है। चालू करने का एक माइनर पेनल्टी लगता है, वो आप मैंने माइनर पेनल्टी आप मतलब ऐड करके आप अपने प्रीमियम चेक के थ्रू, कैश के थ्रू या जैसा भी अभी आपको कंफर्टेबल लगे आप उसको आप चालू कर सकते हैं, ठीक है। और तीसरा मेन चीज़ ये है ना, अभी समझो आपने पॉलिसी को आपने लैप्स होने के बाद आपने रिवाइव कर दिया, रिवाइव कर दिया यानी कि आपने स्टार्ट कर दिया, चालू कर दिया। अब भाई इसमें चालू किया तो अब इस पॉलिसी को आपको न्यू पॉलिसी की तरह ट्रीट किया जाएगा, ठीक है। आपने पेपर वर्क मेडिकल करके आपने कर दिया ना, तो इसको न्यू पॉलिसी की तरह ट्रीट किया जाएगा। अब न्यू पॉलिसी ट्रीट करना मतलब आपको पता ही होगा, जब आपने पॉलिसी लिया तो आपके एजेंट ने बताया रहेगा कि तीन सौ पैंसठ दिन तक अगर सुसाइड से डेथ होती है, सुसाइड से डेथ होती है तो insurance अमाउंट नहीं मिलता। तो उसी तरीके से नई पॉलिसी की तरह इसको ट्रीट किया जाएगा। फिर जैसे ही आप रिवाइव से स्टार्ट करते हो तो तीन सौ पैंसठ दिन तक आपको मतलब सुसाइड डेथ में इसमें कवर नहीं होगा, बाकी ऑल डेथ इसके अंदर कवर होगा। तो ये था कि लैप्स, अगर लैप्स तो समझो हज़ार में से कोई एक आध क्लाइंट ही करता है, क्योंकि लाइट बिल, गैस, बिजली का बिल, आप एजुकेशन फ़ीस, आपके टूर वगैरह या फिर आपकी जो भी एक्सपेंसेस है जो आप डे टू डे आप करते हो, उसी तरीके से आप insurance पॉलिसी के प्रीमियम को भी आप कंटिन्यू करो, क्योंकि ये भी बहुत नेसेसरी चीज़ है कि आपके न रहने पे आपकी पूरी फैमिली को आपका जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है वो नीचे ना आए, इसके लिए insurance पॉलिसी रहती है। कि ड्यू डेट से लेकर पाँच साल तक, यानी कि पाँच साल के अंदर में आप इस पॉलिसी को कभी भी आप चालू कर सकते हो। पाँच साल के पाँच साल तक का टाइम दे रही है insurance कंपनी कि भाई अपने पॉलिसी को आप चालू कर लो। तो मेरा रिक्वेस्ट है कि लैप्स इसको ना होने दे, वही सबसे बेस्ट है। Thank you so much.